अब मत करो समय बर्बाद, ना मिलेगा ये मौका बार बार। ज्वाइन करो सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग इस बार। अगर करते हो कोडिंग से प्यार तो सीखो एंगुलर जावा पाइथन इस बार। होगा आपका सपना साकार। ज्वाइन करो WAP Institute इस बार।
हेलो students, ये c++ का चैप्टर 11 है। चैनल अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कीजिए। जब भी आप ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड में कोड करते हो तो उनके प्रिंसिपल्स को फॉलो करके ही आप कोडिंग करते हो। प्रिंसिपल्स का मतलब हो गया ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड में कोडिंग करने का तरीका। हर प्रकार के काम को हैंडल करने के लिए अलग अलग प्रिंसिपल्स आपको दिए जाते हैं, जैसे कि encapsulation, inheritance, abstraction, पॉलीमॉर्फिज्म। इसमें से inheritance को आपने पढ़ा था, encapsulation के बारे में जरा जानिए। ऑलरेडी encapsulation का भी प्रैक्टिस आप कर चुके हो, बस उस कोड को देखकर आपको समझना है कि कहाँ पे हमने encapsulation को फॉलो किया। जिन प्रॉपर्टीज़ में डेटा आप रखते हो क्लास के अंदर, उन प्रॉपर्टीज़ को प्राइवेट बनाना चाहिए encapsulation प्रिंसिपल के अकॉर्डिंग। ओके, मैंने यहाँ पे प्राइवेट एक्सेस स्पेसिफायर की सहायता से पहला प्रॉपर्टी डिफाइन कर दिया, इनपुट। डेटा टाइप डिफाइन कर देता हूँ स्ट्रिंग। ये स्ट्रिंग डेटा टाइप आप तभी इस्तेमाल कर पाओगे जब आपने हेडर फाइल इंक्लूड किया होगा स्ट्रिंग वाला। इसके बाद पब्लिक एक्सेस स्पेसिफायर का इस्तेमाल कीजिए और एक फंक्शन यहाँ पे प्रिपेयर कर लीजिए। जैसे मैंने फंक्शन का नाम डिफाइन कर दिया सेट डेटा। सी आउट की सहायता से यूजर को कोई मैसेज दे दीजिए, जैसे मैंने यहाँ डिफाइन कर दिया एंटर योर नेम। जब यूजर नेम इनपुट करेगा तो उसे आपको इनपुट वाले प्रॉपर्टी में रखना है, इसीलिए मैंने ये प्रॉपर्टी एक्सेस किया। तो अगर प्रॉपर्टी प्राइवेट है फिर भी क्लास के अंदर कोई भी फंक्शन डायरेक्ट एक्सेस कर लेगा उसे। जैसे ये फंक्शन क्लास के अंदर ही है तो ये फंक्शन ईजिली इसे एक्सेस कर लेगा। तो यूजर का इनपुट चला जाएगा इनपुट वाले वेरिएबल में। अब मैं यहाँ पे अगला फंक्शन प्रिपेयर कर लेता हूँ गेट डेटा के नाम से, और फिर सी आउट की सहायता से मैं उस इनपुट को प्रिंट कर देता हूँ जो यूजर ने राइट किया होगा। जैसे मैंने यहाँ डिफाइन कर दिया योर इनपुट इज. हमें इसके बाद प्रॉपर्टी इस्तेमाल करना है, इसीलिए इंसर्शन ऑपरेटर का इस्तेमाल करेंगे और राइट कर देंगे इनपुट। तो अगर ये फंक्शन कॉल होगा तो यूजर का इनपुट लेकर हम इनपुट में रख पाएंगे। अगर ये फंक्शन कॉल होगा तो इनपुट में जो भी डेटा गया होगा वो रिजल्ट के रूप में हमें मिल जाएगा। इसके टेस्टिंग करने के लिए मेन फंक्शन में आएंगे और वैप क्लास की सहायता से एक ऑब्जेक्ट प्रिपेयर कर लेंगे। सबसे पहले सेट डेटा फंक्शन को कॉल करेंगे ताकि यूजर से इनपुट मांगा जाए, और फिर इसके बाद गेट डेटा नाम से फंक्शन कॉल करेंगे ताकि यूजर ने जो इनपुट किया वो रिजल्ट के रूप में मिल जाए। टेस्टिंग कीजिए। देखिए नेम पूछा गया, मैंने नेम इनपुट किया, आ गया रिजल्ट।
जिस प्रॉपर्टी में आपका डेटा होगा, अगर वो प्रॉपर्टी प्राइवेट है तो आप समझ जाओ कि आप encapsulation प्रिंसिपल को फॉलो कर रहे हो। Encapsulation प्रिंसिपल का मतलब ही होता है कि जितना भी सेंसिटिव इंफॉर्मेशन है आपका, वो ऐसे प्रॉपर्टी में होना चाहिए जो प्राइवेट हो, ताकि यूजर डायरेक्टली उसे एक्सेस ना कर सके। तो एग्जाम में अगर encapsulation का एग्जाम्पल बनाना होगा तो सबसे बेस्ट एग्जाम्पल आपके लिए ये हो गया। अब जरा फिर से inheritance को पढ़िए और समझने का कोशिश कीजिए कि inheritance आपके लिए कैसे बेनिफिशियल है। जब भी आप एक बड़े सॉफ्टवेयर को बनाते हो तो कोड आप जितना सिस्टमेटिक राइट करोगे, भविष्य में एडिट करके उनमें बदलाव करना उतना ज़्यादा इजी होगा, क्योंकि बड़े सॉफ्टवेयर में कोड की संख्या बहुत ज़्यादा होती है। तो वहाँ पे inheritance बहुत काम आता है। inheritance के अकॉर्डिंग आप सेपरेट डेटा का कलेक्शन एक जगह पे रख सकते हो। जैसे मैंने यहाँ पे क्लास क्रिएट कर लिया प्रॉप्स के नाम से। प्रॉप्स का मतलब हो गया प्रॉपर्टीज। आप यहाँ पे प्रोटेक्टेड का इस्तेमाल करो। मैंने क्यों प्रोटेक्टेड दिया ये मैं बताऊंगा आपको। जब भी आप बड़े सॉफ्टवेयर को बनाओगे तो वहाँ पे क्लास के अंदर प्रॉपर्टीज़ की संख्या काफ़ी ज़्यादा होंगी। तो आप एक काम कर सकते हो, एक सेपरेट क्लास बना सकते हो जिसके अंदर सिर्फ प्रॉपर्टीज़ होगा। ओके, अब जैसा मुझे काम करना है उसके अकॉर्डिंग मैं यहाँ पे कुछ प्रॉपर्टीज़ को बना रहा हूँ। ज़रा देखिए, मैंने पहला प्रॉपर्टी बनाया फर्स्ट नेम के नाम से, अगला प्रॉपर्टी मैं बना लेता हूँ लास्ट नेम के नाम से, फिर इसके बाद अगला प्रॉपर्टी मैं बना लेता हूँ पासवर्ड के नाम से, उसके बाद अगला प्रॉपर्टी बना लेता हूँ मैं कंफर्म पासवर्ड के नाम से। तो मैंने चार प्रॉपर्टी बनाया। जो प्रोग्राम मुझे बनाना है उस प्रोग्राम के अकॉर्डिंग मुझे चार ही प्रॉपर्टीज़ की आवश्यकता है। अब इस क्लास से बाहर निकलिए और एक और क्लास बनाइए। जैसे मैंने साइन अप के नाम से एक अगला क्लास यहाँ पे इस तरह से क्रिएट कर लिया। इसी साइन अप के अंदर हम साइन अप की कोडिंग करेंगे। साइन अप तो आप जानते हो, ऑनलाइन फॉर्म का जो रजिस्ट्रेशन होता है उसे साइन अप कहा जाता है। तो साइन अप करने के लिए हमें इन चारों प्रॉपर्टीज़ की आवश्यकता होगी। ऑलरेडी इन चारों प्रॉपर्टी का क्लास है आपके पास प्रॉप्स के नाम से। आप क्या करोगे, इनको इनहेरिट करोगे। तो साइन अप के बाद कॉलन का सिंबल और फिर पब्लिक की सहायता से प्रॉप्स वाले क्लास का इस्तेमाल आप यहाँ पे कर लोगे। तो मैंने क्या किया, प्रॉप्स वाले क्लास को इनहेरिट किया साइन अप के अंदर। फ़ायदा क्या होगा, जो भी कोड होगा प्रॉप्स के अंदर सभी कोड का इस्तेमाल हम यहाँ कर पाएंगे। तो ऐसा कोड बनाने से क्या फ़ायदा हुआ, ज़रा समझिए। ये प्रॉपर्टीज़ का क्लास हमारे पास अलग हो गया। अब हमें इस क्लास के अंदर प्रॉपर्टी बनाने की आवश्यकता नहीं है, हम डायरेक्ट इन्हीं के प्रॉपर्टीज़ को इस्तेमाल करके अपना काम करेंगे। इससे क्या होगा, फ्यूचर में जब भी आप इस कोड को एडिट करोगे तो आपको पता होगा कि हमारे सभी प्रॉपर्टी का कलेक्शन इस जगह पे है और फंक्शनैलिटी का कलेक्शन इस जगह पे।
तो ज़रा सोचिए, ऐसा करने से यानी कि inheritance को फॉलो करने से आपका कोड काफ़ी सिस्टमेटिक हो गया और आसान भी हो जाएगा। इसके अंदर मैं एक फंक्शन प्रिपेयर कर लेता हूँ सेट डेटा के नाम से, और इस फंक्शन के अकॉर्डिंग मैं यूजर को मैसेज दूंगा। जैसे मैंने पहला मैसेज दिया एंटर योर फर्स्ट नेम, आप बैक स्लैश एन का इस्तेमाल कर लो। जब यूजर फर्स्ट नेम इनपुट करेगा तो उसे हम फर्स्ट नेम वाले प्रॉपर्टी में रखेंगे। इस तरह से जब फर्स्ट नेम में डेटा चला जाएगा तो फिर हम सी आउट का इस्तेमाल करेंगे और यूजर को मैसेज दे देंगे एंटर योर लास्ट नेम। जो भी यूजर लास्ट नेम इनपुट करेगा उसे हम लास्ट नेम में रख देंगे। फिर इसके बाद सी आउट की सहायता से अगला मैसेज जरा दे दीजिए यूजर को। मैंने डिफाइन कर दिया एंटर योर पासवर्ड। जो पासवर्ड इनपुट किया जाएगा उसे हम पासवर्ड वाले प्रॉपर्टी में इस तरह से रख देंगे। फिर इसके बाद सी आउट का इस्तेमाल कीजिए और यूजर को मैसेज दे दीजिए री इंटर द पासवर्ड। अब जो भी पासवर्ड री इंटर किया जाएगा उसे हम कंफर्म पासवर्ड वाले प्रॉपर्टी में रख देंगे। तो क्या इन प्रॉपर्टीज़ का डिक्लेरेशन हमें इस क्लास के अंदर करना पड़ा? नहीं, प्रॉपर्टीज़ का डिक्लेरेशन कौन से क्लास में है? इस क्लास में। और इसी प्रॉपर्टीज़ को हमने इनहेरिट करके यानी कि प्रॉप्स वाले क्लास को इनहेरिट करके इसके अंदर इस्तेमाल कर लिया। फ़ायदा ये हो गया कि प्रॉपर्टी का कोड अलग हो जाएगा और फंक्शनैलिटी हैंडल करने का कोड अलग हो जाएगा। सेट डेटा वाले फंक्शन को सेमी कॉलन से सेपरेट कर दीजिए और गेट डेटा वाले फंक्शन के अंदर कोडिंग जरा कीजिए। पहले यहाँ कंडीशन चेक कीजिए कि क्या यूजर ने जो पासवर्ड इनपुट किया और कंफर्म पासवर्ड इनपुट किया क्या वो सही है, क्योंकि जो पासवर्ड होगा वही तो कंफर्म पासवर्ड भी होना चाहिए। तो मैंने यहाँ पे कंपैरिजन कर लिया, क्या पासवर्ड कंफर्म पासवर्ड के बराबर है? अगर होगा तो सी आउट की सहायता से इस तरह से यूजर को मैसेज देंगे थैंक यू। इस थैंक यू के बाद मुझे फर्स्ट नेम और लास्ट नेम का इस्तेमाल करना है। देखिए गौर से, मैंने इस तरह से राइट कर दिया फर्स्ट नेम। इसके बाद मुझे स्पेस चाहिए, इसीलिए मैंने इंसर्शन ऑपरेटर देकर स्पेस दिया। फिर मैं इंसर्शन ऑपरेटर वापस इस्तेमाल करूंगा और लास्ट नेम वाले प्रॉपर्टी का इस्तेमाल यहाँ कर लूँगा। तो अगर यूजर ने फर्स्ट नेम राइट कर दिया रवि और लास्ट नेम राइट कर दिया कुमार, तो मैसेज आएगा थैंक यू रवि कुमार। लेकिन ऐसा तब होगा जब कंफर्म पासवर्ड के साथ पासवर्ड मैच करेगा। इसका एल्स क्या होगा? क्या पासवर्ड और कंफर्म पासवर्ड मैच नहीं किया? अगर ऐसा होगा तो यूजर को हम इस तरह से मैसेज देंगे your confirm password is wrong.
अब इस कोड की टेस्टिंग करने के लिए हमें पहले ऑब्जेक्ट प्रिपेयर करना होगा। तो देखिए गौर से हमने क्लास किस नाम से बनाया, साइन अप के नाम से। हमें प्रॉप्स वाले क्लास का ऑब्जेक्ट नहीं बनाना है क्योंकि ये जो साइन अप वाला क्लास है ये इनहेरिट करके इनके प्रॉपर्टीज़ का इस्तेमाल कर लेगा, इसीलिए हम साइन अप का ऑब्जेक्ट बनाएंगे। तो साइन अप क्लास की सहायता से एक ऑब्जेक्ट बना लीजिए, जैसे मैंने एक्स के नाम से ऑब्जेक्ट बनाया। इसके बाद सेट डेटा फंक्शन को कॉल करेंगे ताकि यूजर से इनपुट लिया जा सके, और ठीक इसके बाद गेट डेटा फंक्शन को कॉल करेंगे ताकि यूजर से आउटपुट लिया जा सके। एक और चीज़ समझिए, ये जो साइन अप है इसके अंदर सेट और गेट डेटा फंक्शन पब्लिक होना चाहिए, तभी तो बाहर से एक्सेस होगा। एक बार रन कीजिए ज़रा। देखिए फर्स्ट नेम मांगा गया, मैंने सौरभ राइट किया, लास्ट नेम इनपुट करता हूँ Kumar, password one two three four, confirm password में भी वन टू थ्री फोर राइट करता हूँ तो मैसेज आ गया थैंक यू सौरभ कुमार। वापस रन कीजिए, मैंने फर्स्ट नेम इनपुट कर दिया, फिर लास्ट नेम इनपुट करता हूँ, मैंने पासवर्ड इनपुट किया। अब इसी से मिलता जुलता पासवर्ड होना चाहिए। अगर मैं गलत पासवर्ड इनपुट कर दूँ और एंटर प्रेस करूँ तो देखिए यूजर को मैसेज आएगा your confirm password is wrong. अब समझिए जरा कि हमने सभी प्रॉपर्टीज़ को प्रोटेक्टेड क्यों रखा। हमें encapsulation फॉलो करना था। encapsulation के रूल के अकॉर्डिंग जिन प्रॉपर्टीज़ में डेटा होगा वो प्रॉपर्टी सिक्योर्ड होने चाहिए। तो प्रॉपर्टीज़ को सिक्योर करने के लिए या तो प्राइवेट आप दोगे नहीं तो प्रोटेक्टेड। लेकिन जरा आप सोचो, अगर हम यहाँ प्राइवेट दे देते तो क्या ये प्रॉपर्टी क्लास को इनहेरिट करके एक्सेस हो पाता? नहीं। जैसे देखिए साइन अप के अंदर आपने प्रॉप्स क्लास को इनहेरिट किया तो ये प्रॉपर्टीज़ तभी एक्सेस होता जब ये प्रॉपर्टी पब्लिक होता, नहीं तो प्रोटेक्टेड होता। तो पब्लिक तो हम रख नहीं सकते थे सिक्योरिटी रीजन के अकॉर्डिंग। हमें encapsulation फॉलो करना था, इसीलिए हमने प्रोटेक्टेड रखा ताकि ये सिक्योर भी रहे और साथ ही साथ हम इनहेरिट करके इसे किसी और क्लास में एक्सेस भी कर ले। तो ये एक प्रोडक्शन रेडी एप्लीकेशन के छोटे से पार्ट का हिस्सा था। अगर आप चाहते हो कि हर प्रोग्राम आप सॉफ्टवेयर बनाने लायक सीखो तो उसके लिए आपको हमारे ऑनलाइन software engineering classes में इनरोल करना होगा। इसमें जो c++ आप पढ़ोगे उसमें स्टेप बाय स्टेप आपको बताया जाएगा कि आप सॉफ्टवेयर्स को, एप्लीकेशंस को या मशीनों को चलाने वाला सॉफ्टवेयर कैसे डेवलप करोगे। लेकिन अगर आप सिर्फ बीसीए फाइनल करने के लिए कोडिंग सीख रहे हो c++ की तो परफेक्ट है। ये सारी कोडिंग की सहायता से आप बीसीए के कैसे भी क्वेश्चंस को सॉल्व कर लोगे। वीडियो समझ में आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और WAP Institute की ऑफिशियल वेबसाइट पे ज़रूर विजिट कीजिए। WAP Institute की वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।